नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Utkarsh Engineers Classes में एक और नोटिफिकेशन के साथ मैं आपके सामने खेमेंद्र आ चुका हूं। तो आज हम बात करने वाले सिविल इंजीनियरिंग की। जी हां बेटा, NHAI, जी हाँ, एंटिटीज ऑफ NHAI की एक सिस्टर कंपनी है national highway invert project manager private limited. तो ये कंपनी है जिसने वैकेंसी निकाली है। जो भी सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है और जो एक्सपीरियंस लोग हैं सिविल इंजीनियरिंग से रिलेट करते हैं, उन लोगों के लिए ये वैकेंसी यहां पर निकल के आई है। तो देखते हैं क्या इस वैकेंसी का प्रोसेस है और किस तरीके से आप इस वैकेंसी के लिए अपीयर हो सकते हैं एंड कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज भी है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रोजेक्ट मैनेजर की पोस्ट है। ये पोस्टिंग इंडिया में कहीं पर भी हो सकती है। टोटल No. of Post कितनी है? 3 है। एंड पे स्केल जो कि बहुत ही शानदार है, 6600 ग्रेड पे। जी हाँ, 6600 ग्रेड पे पे स्केल रहने वाला है प्रोजेक्ट मैनेजर का। इसमें सारी की सारी पोस्ट सिविल के लिए नहीं है, कुछ पोस्ट है जो कि सिविल के लिए होने वाली है, जो कि मैं आपको नीचे बताऊंगा। तो जो प्रोजेक्ट मैनेजर के बारे में हमने बात करी, टोटल एज लिमिट यहाँ पे होनी चाहिए कितनी? 40 इयर्स की। अगर आपके पास सिविल इंजीनियरिंग से बीटेक की डिग्री है, जी हाँ, अगर आप बैचलर है सिविल इंजीनियरिंग से और आपके पास करीब करीब 8 साल का एक्सपीरियंस है, तो फिर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसके फॉर्म को आगे प्रोसीड कर सकते हैं। आगे बात करें पोस्ट नंबर 3 जो कि है मैनेजर हाईवे मेंटेनेंस की। मैनेजर हाईवे मेंटेनेंस जो कि पोस्ट नंबर 3 है हमारे पास। Total number of vacancies 1 and यहां पे भी आपका पे स्केल काफी बेहतर होने वाला है, 6600 ग्रेड पे का। यहां पर जो मैनेजर हाईवे मेंटेनेंस की पोस्ट है, इस पोस्ट में आपको बीटेक सिविल इंजीनियरिंग का होना जरूरी है एंड यहां पर आपकी एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है 5 इयर्स की। टोटल एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है 5 इयर्स का। नीचे आते हैं, एक और जॉब है जो जिसमें आपकी बीटेक सिविल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट्स भर सकते हैं, deputy manager commercial and contracts. अगर आप deputy manager commercial and contracts के लिए फिल करना चाहते हैं इस फॉर्म को, बीटेक सिविल इंजीनियरिंग होनी चाहिए और मिनिमम 3 इयर्स का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। तो यहाँ पे 3 पोस्ट है जिनके बारे में मैंने बात करी है। अगर आपको 3 साल का या फिर 5 साल का या फिर 8 साल का एक्सपीरियंस है तो फिर आप इन 3 पोस्ट के अंतर्गत जाकर अपने फॉर्म को यहाँ पर फिल कर सकते हैं। एक प्रोजेक्ट मैनेजर अगर आपके पास ज्यादा एक्सपीरियंस है, मैनेजर हाईवे मेंटेनेंस जो कि थर्ड पोस्ट थी, जो कि सेकंड पोस्ट है हमारे पास, एंड नंबर 3 डेप्यूटी मैनेजर की पोस्ट जो कि यहां पर आपको कंप्लीटली दिख पा रही है इस नोटिफिकेशन के अंतर्गत। ये पूरा का पूरा प्रोसेस रहने वाला है। किस तरीके से फॉर्म को फिल करना है, लास्ट डेट फॉर्म को सबमिट कराने की क्या होने वाली है, 17 फरवरी। जी हाँ, 17 फरवरी पे से पहले पहले आप इस फॉर्म को फिल कर देंगे। इसके बारे में सारी की सारी जानकारी, जी हाँ, सारी की सारी जानकारी आपको ये वेबसाइट लिखी है, इस पे आप क्लिक करके आप लोग सारी की सारी डिटेल्स आप लोग यहाँ पे भेज सकते हैं और सारी सारी जानकारी आपको यहाँ पे पता चल जाएगी, ठीक है ना।
क्लियर? तो सारी की सारी detail H R dot N H I P M P L at the rate N H N H A I dot O R G, इस पे आप फॉलो कर सकते हैं लिंक के ऊपर। एंड यहाँ पर नीचे फॉर्म भी दिया गया है कि किस फॉर्म को आपको किस फॉर्मेट में फिल करना है, इसको भी आप फिल करके देख सकते हैं। ठीक है बेटा, तो इस, इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। इस तरीके की वैकेंसीज के लिए इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। और हो सकता है कि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं हो और आप इस जॉब में इंटरेस्टेड नहीं हो, लेकिन फिर भी इस वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि हो सकता है कि किसी ज़रूरतमंद के पास ये वीडियो चले जाए और ये इंफॉर्मेशन जो कि हम लेकर आते हैं आप लोगों के लिए, ये किसी ज़रूरतमंद इंसान के पास जाकर उसकी लाइफ को संवार दे। तो इसी नोट पे इस सेशन को एंड करते हैं। उम्मीद करूंगा वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक कर देना, शेयर कर देना उन लोगों के साथ जिनको इस वीडियो की सही में ज़रूरत है। नमस्कार।